वेलकम टू माई चैनल डावलुपी अडवान्स एड़ुगाशन तेके तुमादे सोभाई के सागतो। आज आमी क्लास फाइबेर विन्स बोल लेशन वान ने अलोचना कोरवो। चलो सुरू करा जाक। रिट दा पैसेज एंड डू दा फलोइंग अक्तिविटीज। पैसेज डी पोडे अक्तिविटी वुली सल्व कत्य हवे। रोबिंद्रो ना टेगट दा ग्रेट इंडियान पोएट वाज एन अनकम्प्रोबाइंजिंग लाबार अम्यानकाइण। भारतेर विखात कोभी रोबिंद्रो ना ठाकूर छिलैन आपस हीन मानव जातिर पेमिक। He believed in the idea of universal humanism, तीनी विश्चास करतेन सर्वो जनीन मानवता बादे। He started राखी बंद्रोबाइं इन 1905 as a protest against the partition of Bengal, तीनी 1905 साले बंगो भंगेर विरुते राखी बंद्रोबाइं उच्च पलन करें। Since then, it has become the festival of brotherhood and communal harmony. तार पत्थे के एटा भ्रातितो संप्रोदाइक संप्रीतिर उच्च विशेवे पलिता होई। This festival strains the bond among people. एई अनुस्टान मानुसर मोद्दे बंदन सुधिरो करे। रोबिंद्रोनात always wanted to spread the message of peace and love. रोबिंद्रोनात सबसमय चाहितेन संती व भलोबाशा छडिये दिते। Today the people of India practice राखी मंदन across the country define the barrier of caste, creed and religion. आज राखी मंदन उच्चप समस्त जाती, धर्म, बर्न, समस्त बाधा पेरी ये सारा देशे अनुस्ठीत होई। Activity 1. Read the passage carefully and answer the following questions. Passage D. भालोबावे पोडे पोशनोगुली उत्तर कत्य हवे। A. What idea did Tegar believe in? Answer हवे Tegar believed in the idea of universal humanism. Next B. Who started राखी मंदन? Answer हवे रोबिंद्रोनात Tegar started राखी मंदन. Next C. How do the people of India practice राखी मंदन today? Answer हवे Today the people of India practice राखी मंदन across the country define the barrier of caste, creed and religion. Activity 2. Complete the following sentences with information from the text. आगेर passage D. देखे बाक्कोगुली सम्पुनों कोत्ते हवे। A. रोबिंद्रोनात वाजे लावार अब मैनकाइन्ड. B. राखी मंदन फेस्टिबेल स्टार्टेड इन 1905. C. राखी मंदन बिकेम ए फेस्टिबेल अब ब्राधार हुट एन कमिउनाल हर्मोनी. D. इस फेस्टिबेल स्टेंच दा बॉन्द एमोंग पिपिल। Read the following sentences. एकाने sentence बुली पुर्ते बोले चे तम्रा sentence बुली पुर्बे। Next तम्रा कोर्बो. Activity 3. Let's read the passage carefully and fill in the chart with appropriate WH word given in the box to make interrogative sentences. One is done for you. एकानेक्टी पैसेस दे आचे, पैसेस डी भालोव हावे पोडे, हेल बोक्स देके स्टिक WH word निये, WH word एर घट्टी पुर्ण कत्ते हवे. Number one कोरे देवा चे, What is your name? माने तोमा नाम की? Number two हवे, Where do you live? माने तुमी कताई बास करो. Number three हवे, When do you go to school? Number four हवे, How old are you? माने तोमार बयस कतो. Number five हवे, Who is your class teacher? माने तोमार सेनिट सिक्को के नाम की? Next activity four, identify the subject and the predicate in the following sentences and write them in the table given below. एकोन आमरा निम्नो लिखीतो बाक्कोस उमिर उद्देशो विदेयो अंसदूती चिन्नितो करभो. ओ निचे टेबिले तादे स्रेनी विभाग करभो. प्रोथमेट्या रहेना Is playing in the field? एखाने रहेना सब्जेक्ट Is playing in the field? ए अंसटा प्रेडिकेट. आजिजुल्स steering क्लास 12 क्यास सब्जेक्ट . सुसानत्य सब्जेक्ट थेखार विंजुथंः प्रेडिकेट . कालिंपंग सब्जेक्ट इस सन्युद्रिस्टियिक . नेक्स्ट आम्रा कोर्वा एक्टिविटी फाइव इन्साट अप्रोपिएट पांचुएशन मार्क्स इन दा फॉलोईंग प्यासेज ओन इस दन फॉर इू निम्नक्त अनुच्छे दे उपजुक्त जोतिचिन ब्यावर कोते हवे No.1 It was a rainy day, full stop. Amit le sick on his bed, full stop. He was very sad as he could not join the football match with his friends Anup, Kunal and Sumit, full stop. Amit's friends came to him the next day and told, comma, double quotation, Suru, how are you feeling? Question mark, double quotation, closed. तार पर बोला आचे रिराइट दा प्यासेज यूजिंग कारेट पांचुएशन मार्ट्स नामबार टुए तेओ एकी जीनिस जथा जथा जोती चिन्वा बैवार करे अनुचेत दी लिखते होबे देखो आमरा स्वरासोरी खाताई चोले यावो कारोन बोयर मोद्धेटे प्रबलेम होच चीलो ताय आमी खाताई लिखे दियेची देखो आवर हेडमास्टर टीचेस आस इंगलीश फुल स्टॉप वन डे ही सेट तु आस कोमा डबल कोटेशन सुरू हव यॉसिन आवर ही आवो कोमा डबल कोटेशन सुरु कोटेशन सुरू समामगास ओ,uma एक्तिविटीटी शेर, फुल स्टॉक, नेक्स्ट एक्तिविटी शीक्स, पूर्ट दा वर्ड्स इन दा कारेक्ट बॉक्सेश, एखाने कीचु वर्ड देवा आचे, एई वर्डबुली ए एन दी बॉक्सेर मोद्दे लिखता होबे, ए आटिकेलेर घरे थागबे, उनियन, ख्लावार, लीब, ओमेन, बैनाना, उनिवासिटी, एनेर घरे थागबे, ओरेंज, एमे, ओस्ट्रीच, आवार, एग, दी आटिकेलेर घरे थागबे, कावेरी, स्टेट्समेन, कुतुब मिनार, हिमालोयास, नेक्स्ट एक्टिविटी सेबेन, उस ए, कोमा, एन और दी, तु फिल दा गिवेन ब्लांग, ए एन और दी बोशिये ए सुन्नोस्तान गुली पुरोन कोत्य बोलेचे 1. Give me an egg and a banana, 2. He is an MP of our locality, 3. Mitha is a university student, 4. The cow is a useful animal, 5. Bornali is the best girl in our class, 6. She is an old lady, 7. Sugar sales, Rs. 20 per a kilo, 8. This is a one-act play, 9. He is an honest man, 10. The pacific is the deepest ocean. Next, activity 8. There is a mistake in each of this sentence, circle the mistake and rewrite the sentence correctly. निचेर जे sentence गुली आचे, एखाने एक्टी कोरे कोताब भूल दे आचे, सेई भूलती सटीक कोरे नोतून कोरे sentence लिखते होबे 1. एक्टी कोरे दे आचे, B. He traveled around a country in a bicycle, एखाने एंटा भूल आचे, एंसार होबे, He traveled around the country in a bicycle, 2. C. Onamika meet an old man and a young lady, एक्षाने एक्टा भूला चे, एंसार होबे, Onamika meet an old man and a young lady, 2. D. My mother is reading an book, एक्षाने एंटा भूला चे, एंसार होबे, My mother is reading a book, 3. E. He is a honorable man, एक्षाने एक्टा भूला चे, एंसार होबे, He is an honorable man, 4. Next activity 9, Fill in the blanks with words from the wardrobe, पासे wardrobe आचे, एई wardrobe थेके, वर्ड निये सुन्नोस्तान गुली पूर्ण कोत्ते बूले चे, A. She opened the door gently and went in, B. The history of mankind is a struggle for existence, C. We all celebrate different festivals, D. The student explained why he was late in school, आज गेर वीडियो टी एई पोजन तो, वीडियो टी जोई तमादेर भालो लागे, अबस्तों लाइक दियो, आमा चैनल दी साब्सकाइब ना कोरे थागले, चैनल दी साब्सकाइब कोरे, पासे थाका बेल आइकोन प्रेस कोरे, अन नोटिफिकेशन अन कोरे राखो, जाते नेक्स्ट वीडियो आन नोटिफिकेशन तम्रा सोबार आगे पेज आबे, चैनल दूए.